नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा कि Facebook Pixel कैसे इंस्टॉल करेंगे। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, मैंने अपने पिछले फेसबुक ऐड के लिए दो वीडियो मैंने अपलोड किए हैं। अगर आपने उसे अभी तक नहीं देखा है, आप आई बटन पे जाएं, यहाँ पे आई बटन आएगा, आई बटन पे जाएं और उस दोनों जैसे ब्रांड अवेयरनेस और रीच अवेयरनेस के लिए मैंने दो वीडियो बनाए हैं। और एक और आपको आइकॉन आएगा, एक और आई बॉल आएगा, आप आई बटन पे क्लिक करके आप जो मेरे फेसबुक के प्लेलिस्ट में जाके और सारी यूजफुल जो भी कंटेंट है फेसबुक से रिलेटेड आप उसे देख पाएंगे, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे Facebook Pixel इंस्टॉल करेंगे। हम लोग वर्डप्रेस में जाएंगे और वर्डप्रेस में जाके फेसबुक में कैसे पिक्सल इंस्टॉल करेंगे इस पे बात करेंगे। अगर आपके HTML coding का वेबसाइट है तो आप उसे कैसे करेंगे, और आपका अगर वर्डप्रेस का वेबसाइट है जैसे मैनुअल ड्रैग एंड ड्रॉप का ऑप्शन उसमें आता है तो कैसे उसे इंस्टॉल करेंगे, इस पे मैं बात करूंगा। और हाँ, अभी तक आपने मेरा चैनल लाइक नहीं किया है लाइक करें, सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें, क्योंकि मैं चाहता हूं जो मैं वीडियो अपलोड करता हूं उसका फर्स्ट नोटिफिकेशन आपको मिले और आप अपने फ्रेंड को, अपने सर्किल में या अपने फैमिली मेंबर जो कि मेरे बनाए हुए वीडियो के कंटेंट से कंसर्न करते हैं उन्हें आप शेयर करें। मैं Dayanand Soni, social media marketing and lead generation expert, आपको बताऊंगा डीपली चीजें, प्रैक्टिकल चीजें, क्योंकि मैं हमेशा प्रैक्टिकल चीजों पे काम करता हूं और मैंने हमेशा आपको प्रैक्टिकल चीजें दी है। तो मैं बिना समय लिए मैं लेके चलता हूं अपने लैपटॉप के डिस्प्ले पे और वहां बात करेंगे कि चीजें कैसे काम करती है, हमें उनके साथ कैसे यूज करना है।
तो चलते हैं हम लोग लैपटॉप के डिस्प्ले पे। अभी बिजनेस सेटिंग में आपको जाना है। बिजनेस सेटिंग में आपको चेक करना है। आप अपने ऐड अकाउंट में लॉगिन कर लें और बिजनेस सेटिंग में जाएं। बिजनेस सेटिंग में आपको जाना है। उसके बाद आपके जो ऐड अकाउंट का पिक्सल ऐड करना है उस ऐड अकाउंट को आप चूज़ कर लें। जिस ऐड अकाउंट का पिक्सल आपको सेलेक्ट कर लें उसे और उस पर क्लिक कर दें। और उसके बाद बिजनेस सेटिंग में आप जाएं। बिजनेस सेटिंग में जाने के बाद आप बिजनेस सेटिंग में आ जाएंगे। बिजनेस सेटिंग में आने के बाद आपको जो भी जैसे मैंने फिर रिपीट करता हूँ, जो एड मैनेजर का जो एड अकाउंट का पिक्सल आपको ऐड करना है उसे चूज़ कर लेना है। उसके बाद डाटा सोर्सेस में जाएंगे। उसके बाद देखिए पिक्सल का ऑप्शन आता है, पिक्सल क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे Dayanand Soni doesn't have any pixel yet. तो जो मुझे जिस एड अकाउंट का पिक्सल मुझे अपने वेबसाइट में ऐड करना है मैं उसे क्लिक कर लेता हूँ। मेरे पास मल्टीपल एड अकाउंट है, तो कुछ क्लाइंट के हैं, कुछ मेरे हैं, तो आप मल्टीपल एड अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके बाद आप जाएंगे और ऐड करेंगे, ऐड पे क्लिक करेंगे। ऐड पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे कनेक्ट वेबसाइट विथ, आपने पिक्सल का नाम डाल देंगे जो आपका पिक्सल का वेबसाइट होगा। उसके बाद आप अपनी वेबसाइट का एड्रेस डाल देंगे जो आपका वेबसाइट है। मैं अपने वेबसाइट का एड्रेस डाल के आपको बताऊंगा, www.dayanandsoni.com। मैं यहाँ पे उसके बाद मैं इसे कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे ऑप्शन आएगा आपको पिक्सल ऐड करने का। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद हम आएंगे यहाँ पे देखिए continue configuration my business and setup pixel, तो setup pixel पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे दो ऑप्शन है, आप मैनुअली चूज कर लेंगे क्योंकि हमें मैनुअली ही करना है। तो मैनुअली जैसे ही क्लिक करेंगे आपको उसमें पिक्सल का आएगा। इसे हमें कॉपी कर लेना है, इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद हम लोग जाएंगे अपने वर्डप्रेस में। यहाँ से आपने पिक्सल कॉपी कर लिया, उसके बाद आप अपने वर्डप्रेस में लॉगिन कर लें, वर्डप्रेस में जाएं, वर्डप्रेस में आपको जाना है और वर्डप्रेस में जाएंगे आप और देखिए आप वर्डप्रेस में आ गए। उसके बाद ये मेरा खुद का वेबसाइट है, मैं आपको अपने वेबसाइट पे ही बताऊंगा। डैशबोर्ड पे जाएंगे, डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे, डैशबोर्ड के अंदर जाएंगे और देखेंगे उसमें कैसे हम लोग करेंगे। क्योंकि मैं जानता हूं जो चीज़ें मैं बताता हूं मुझे नहीं लगता कि मेरी वीडियो देखने के बाद आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत है, और मैं चीज़ें बहुत ईजी वे में आपको बताता हूं। यहाँ पे सेटिंग में जाएंगे, देखिए यहाँ पे सेटिंग में जाएंगे। अगर आपको पहले सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको देखिए इंसर्ट हेडर एंड फुटर का आता है। पहले मैं एक प्लगइन ऐड करके आपको बता देता हूँ कैसे प्लगइन ऐड करेंगे। अगर आप में प्लगइन नहीं है तो ऐड न्यू क्लिक करेंगे और ऐड न्यू में क्लिक करने के बाद यहाँ से आप हेडर एंड फुटर टाइप करेंगे, हेडर एंड फुटर टाइप करेंगे। एक्चुअली ऑलरेडी मैंने अपने इंस्टॉल करके रखा है, फिर भी मैं आपको दिखा रहा हूं कि हेडर एंड फुटर टाइप करेंगे तो वो प्लगइन आएगा। प्लगइन को इंस्टॉल करके उसको एक्टिवेट कर देंगे। मैंने किया है फिर भी मैं आपको बता रहा हूं। हेडर एंड फुटर सर्च करेंगे तो हेडर एंड फुटर का ऑप्शन आ जाएगा। आप जाएंगे हेडर एंड फुटर का एलिमेंट, हेडर एंड फुटर यहाँ देखिए, हेडर फुटर एंड पोस्ट, कोई एक जिसके रिव्यू अच्छे होंगे उस हेडर एंड फुटर को आप अपने में इंस्टॉल कर लेंगे। और उसके बाद देखिए हेडर फुटेज कोड मैनेजर आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे, इंस्टॉल now करेंगे और उसके बाद एक्टिव कर देंगे। इसमें यही करना पड़ता है। तो हेडर एंड फुटर पे इंस्टॉल करके उसे एक्टिव कर देना है आपको। कोई भी एक जिसके रिव्यू अच्छे हो आप उसे लेके यूज कर सकते हैं। मैं आपको दिखा रहा हूं कि कोई जिसके रिव्यू अच्छे होंगे आप उसे इंस्टॉल कर लेंगे और इंस्टॉल करने के बाद एक्टिव कर लेंगे। मैं आपको दिखा इसलिए रहा हूं क्योंकि बहुत सारे इसमें ऑप्शन हैं। उसके बाद सेटिंग में जाएंगे, मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा है। Insert header and footer, insert header and footer पे जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए स्क्रिप्टेड हेडर, यहाँ पे उसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे जो उठाया है आप उसे यहाँ पे पेस्ट कर देंगे।
पेस्ट करने के बाद नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद उसे सेव का ऑप्शन मिलेगा, आप उसे सेव कर देंगे। अब फिर दोबारा हम अपने फेसबुक अकाउंट में जाएंगे, वहां पे जो प्रोसेस हमने छोड़ा है उसे कंटिन्यू करेंगे। वहां पे जो प्रोसेस हमने छोड़ा है उसे हम लोग अभी कंटिन्यू करेंगे। और आप एक काम करें, आप इसे एक facebook pixel helper का एक गूगल एक्सटेंशन आता है, उसे आप डाउनलोड कर लें। facebook pixel helper के नाम से है, आप उसे इंस्टॉल कर लें तो वो आपको बताएगा कि आपका पिक्सल काम कर रहा है या नहीं। मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, आप देखिए, इसे आप गूगल चार्ट में एक्सटेंशन में ऐड कर लें। आप, मैंने ऑलरेडी ऐड कर लिया है, तो आप उसे सर्च करेंगे गूगल में facebook pixel helper, तो आपके में वो आप ऐड कर ले, उसे एक्सटेंशन कर ले। उसके बाद हम दोबारा जाएंगे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक चीज करना है, यहाँ पे आप facebook pixel भी डाउनलोड कर सकते हैं। facebook pixel का भी एक प्लगइन आता है, उसे भी डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे आप आपका जो भी पिक्सल का नंबर होगा यहाँ पे दिख रहा है आपको, वहां से आप उसे मेंशन कर सकते हैं। आप कर्सर ऊपर करेंगे, देखिए यहाँ पे मेरा पिक्सल आईडी दिख रहा है, वहां पे मैनुअली आप पिक्सल आईडी टाइप कर लेंगे और यहाँ पे वो जो पिक्सल आपने लिया है उसे पेस्ट कर देंगे। एक ये भी ऑप्शन है आपको अपने पिक्सल को इंस्टॉल करने का। दूसरा है इंसर्ट हेडर एंड फुटर, और दूसरा है आपको इसमें facebook pixel का भी एक आप डाउनलोड कर लेंगे और उसे डाउनलोड करके उसमें भी आप अपने पिक्सल जो भी वहां से कॉपी किया है आप वहां पे पेस्ट कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पे जब हम पेज पे जाएंगे तो ये facebook pixel helper वहां पे बताएगा कि कैसे ये काम करता है। हम लोग वापस चलेंगे अपने फेसबुक पेज की तरफ और वहां पे जाके हम लोग कंटिन्यू करेंगे। करता हूं और आपको सेव चेंजेस जैसे ही करेंगे, देखिए यहाँ पे पिक्सल आईडी है और वहां पे जो अभी ये काम नहीं कर रहा इसलिए कि मैं अपने पेज पे नहीं हूं, मैं वह जब वहां जाके उसे कंटिन्यू कर दूंगा तो मेरा फेसबुक जो हेल्पर है वो मुझे बताने लगेगा। अब मैं फेसबुक पेज पे जाऊंगा और वहां पे जो हमने कंटिन्यू का प्रोसेस छोड़ा था उस पर देखिए यहाँ पे एक्सटेंशन है, यहाँ पे इस एक्सटेंशन को देखिए मैंने ऑलरेडी रिमूव ऐड कर लिया इसलिए मुझे रिमूव का ऑप्शन दिखा रहा है। देखिए यहाँ पे ये ऑलरेडी पुराना है, मैंने कर लिया है इसलिए दिखा रहा है। ये करने के बाद मैं एक दोबारा पिक्सल इंस्टॉल कर रहा हूँ इसलिए मुझे एरर का वो मुझे मैसेज दे रहा है, क्योंकि वन टाइम में एक एड मैनेजर का एक ही पिक्सल होता है। तो यहाँ पे आप एक समय में दो पिक्सल अपने वेबसाइट में इंस्टॉल नहीं कर सकते, इस चीज को ध्यान रखें, नहीं तो आपका पिक्सल काम नहीं करेगा। एक पिक्सल आईडी और एक उसके पिक्सल के जो कोड है वो आपको इंस्टॉल करने हैं, ये चीज हमेशा ध्यान रखें। मैंने बहुत लोगों को देखा है कि वो लोग एक वेबसाइट में दो दो पिक्सल इंस्टॉल कर देते हैं, ऐसा नहीं होता। आपको किस ऐड से ऐड में से ऐड चलाना है उसका पर्टिकुलर पिक्सल ले जाके, देखिए यहाँ पे पिक्सल आईडी आपको दिख रही है और यहाँ पे जो मुझे कोड मिला है पिक्सल, वो जो HTML है वो मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है। तो ये आप नोट कर ले। और इसे हमेशा ध्यान में रखें, आपको ऐसा नहीं करना। और इंस्टॉल प्लगइन में जाएंगे तो वहां पे आप जाके देख पाएंगे मैंने ऑलरेडी एक facebook pixel का प्लगइन इंस्टॉल करके रखा है। देखिए यहाँ पे मैं नीचे आ रहा हूँ, देखिए यहाँ पे इंसर्ट हेडर और फुटर मैंने किया है और इंसर्ट हेडर और फुटर मैंने एक्टिवेट कर लिया। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये एक्टिवेट है। अब यहाँ पे आएंगे, यहाँ कंटिन्यू करेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने यूज, अब मैंने इसे क्लिक कर लिया। अब मुझे दिखाएगा, देखिए अभी यहाँ पे देखिए मार्क करने वाली चीज क्या है, ऑलरेडी मैंने एक पुराना अपने एड मैनेजर का पिक्सल ऐड करके रखा है और दोबारा मैं एक नया अपने एड मैनेजर का पिक्सल वहां ऐड कर रहा हूं। क्यों ये नहीं हो रहा है? यही प्रॉब्लम आती है मैक्सिमम लोगों की। इसलिए आपको पहले जो पुराने वाले पिक्सल है उसे रिमूव करना है और उस जगह पे नया पिक्सल आईडी इंस्टॉल करना है। देखिए ये एरर मुझे बता रहा है, ये हाईलाइट नहीं होगा। मैं आपको ऐसे करके इसलिए बता रहा हूं कि आपको समझने में आसानी होगी, ये कभी हाईलाइट नहीं हो सकता है। आपको पहले पुराना वाला पिक्सल रिमूव वहां से करना है, उसके बाद जो आपका एड मैनेजर का जो पिक्सल होगा वो 0 0 हो जाएगा और फिर उसके बाद उसको आप वो डीएक्टिवेट हो जाएगा। 0 0 करने का मतलब है वो डीएक्टिवेट हो जाएगा, उसके बाद आप कर पाएंगे। बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं कि अभी एक पुराना उसमें पिक्सल आईडी पड़ा हुआ है और दूसरा इंस्टॉल करने लगते हैं तो काम नहीं करता है। तो ये चीजें आप हमेशा ध्यान रखें। आपको पहले अगर आपके 2-3 एड मैनेजर हैं, आप चाहते हैं कि मैं वन बाय वन उनको करूं तो आप ये भी कर सकते हैं, लेकिन सबसे कंडीशन ये है कि आपको पहले से पुराना वाला जो पिक्सल है वहां से रिमूव करना होगा, पिक्सल आईडी रिमूव करनी होगी, सब चीजें करनी होगी। अभी देखिए मैंने पुराना वाला किया है ऑलरेडी। देखिए यहाँ पे मैं एक दूसरा करके दिखा रहा हूं आपको। देखिए दूसरा, देखिए जब तक आप वो हटाएंगे नहीं वो वहां से हटेगा नहीं। ये चीजें आपको ध्यान रखनी जरूरी है। ये मैंने कॉपी यहाँ से किया, अब मैं फिर जाके करूंगा, आप देखिएगा फिर वो काम नहीं करेगा, क्योंकि ऑलरेडी मैंने पुराना पिक्सल आईडी जो मेरे अकाउंट की थी मैंने उसे रिमूव ही नहीं किया, तो ये काम नहीं करता। बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम मुझे आ रही थी, मुझे फोन आ रहे थे कि सर देखिए ऐसे ऐसे प्रॉब्लम आता है, हम पिक्सल को रिमूव करके नया पिक्सल ऐड नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए मैंने इसे देखिए फिर मैं इसे करूंगा नहीं काम करेगा। काम इसलिए नहीं करेगा कि मैंने एक ऑलरेडी प्लगइन जो है facebook pixel के नाम से इंस्टॉल किया है और इंस्टॉल करने के बाद मैंने उसमें अपने जो एड मैनेजर का पिक्सल है उसमें इंस्टॉल कर लिया है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन आपके पास ये है, आप इंसर्ट हेडर एंड फुटर से अपने पिक्सल को वहां ऐड कर लेंगे, या अगर एक और ऑप्शन है आप facebook pixel या header and footer plugin install करके उसमें कर सकते हैं। मैं आपको सजेस्ट ये करूंगा कि आप facebook pixel इंस्टॉल कर लें। और देखिए यहाँ पे मुझे जो भी रिकमेंडेशन चाहिए मैं कर रहा हूँ, तो आपको आप ये कर सकते हैं कि आप सबसे पहले आप जाके फेसबुक जो प्लगइन है उसे इंस्टॉल कर ले, उसमें फेसबुक का पिक्सल इंस्टॉल कर ले, और second insert header and footer में गूगल एनालिटिक्स का आप पिक्सल इंस्टॉल कर ले। तो दोनों चीजें अलग अलग हो जाएंगी। आपको ध्यान भी रहेगा कि मैंने facebook pixel में फेसबुक का डाला है और insert header and footer में मैंने गूगल एनालिटिक्स का डाला है। तो आपको चीजें करेगी। यहाँ भी जैसे मैंने आपको बताया, देखिए काम नहीं कर रहा है। मैंने इसलिए करके आपको बता रहा हूं, मैंने दो एड मैनेजर के पिक्सल इसमें डाले, ऑलरेडी मेरा एक थर्ड एड मैनेजर का पिक्सल ऑलरेडी उसमें इंस्टॉल है, तो वो काम नहीं करेगा क्योंकि पुराना मेरा पिक्सल पहले से वहां पड़ा हुआ है। तो काम वो तब करेगा जब मैं उस पिक्सल को वहां से हटाऊंगा। देखिए ये काम नहीं कर रहा। मैं करके आपको इसलिए दिखा रहा हूं कि मैक्सिमम लोग यही प्रॉब्लम बार बार करते हैं और परेशान हो जाते हैं कि मैं क्या करूं, कैसे करूं, कि समझ में नहीं आ रहा, मैं क्या करूं, कैसे करूं, समझ में नहीं आ रहा है। तो आपको ऐसे नहीं करना है। तो ठीक है, अभी हम लोग चलते हैं आगे। और अभी जो मैंने facebook pixel इंस्टॉल किया है उसका मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे उसे यूज करेंगे। मैं आपको बताऊंगा उसमें कैसे करना है आपको। देखिए दो तीसरा मैंने अपना पुराना वाला जो facebook pixel मैंने इंस्टॉल किया है, मैं उस पर अभी दिखाऊंगा आपको, मेरा वो पिक्सल एक्टिवेट दिखेगा और जो मैंने facebook pixel helper install किया है वो यहाँ पे ग्रीन हो जाएगा और वहां पे दिखने लगेगा। देखिए अब राइट साइड में आप देख सकते हैं ये जो मेरा facebook pixel है ये ऑलरेडी ग्रीन दिख रहा है क्योंकि ये एक्टिवेट हो गया है। यही पिक्सल मैंने अपने वेबसाइट में इंस्टॉल किया है और आपको बता रहा हूं। तो आप देखिए ये इंस्टॉल हो गया। मुझे जो भी अभी विजिटर जो है मेरे वेबसाइट पे आ रहे हैं वो दिख रहे हैं और आपको यहाँ से दिख रहा है। पुराना वाले में facebook pixel जो मैंने प्लगइन इंस्टॉल किया था उसमें है और उसे जब तक मैं डीएक्टिवेट नहीं करूंगा वो काम नहीं करेगा। आप यहाँ देख पा रहे हैं कि ये जो है मेरा जो यहाँ का नंबर जो है आप मैच कर सकते हैं। यहाँ से जो फेसबुक का पिक्सल है ये मेरे मल्टीपल अकाउंट है क्योंकि मेरे कुछ क्लाइंट के अकाउंट है, मेरा खुद का भी मैंने कई एड मैनेजर बना के रखे हैं, मेरे अलग अलग पर्पज के मैंने एड मैनेजर बना के रखे हैं, बिजनेस मैनेजर अलग अलग है, तो इसलिए मैंने उन्हें बना के रखा है। तो हम लोग अभी दो चीजें आपको करनी है, दो चीजें आपको करनी है। नंबर एक, या तो आप मैनुअल उसे कॉपी पेस्ट करके आप पिक्सल आईडी में डाल सकते हैं, उसके बाद जो पिक्सल ट्रैकिंग कोड है उसे वहां इंस्टॉल कर सकते हैं। बस यही आपको करना है। तो ये चीजें आपको ध्यान रहे कि ऐसे ही आप करेंगे तो इजी वे में होगा। देखिए यहाँ पे पिक्सल आईडी आप चेंज कर लेंगे, जिस facebook pixel मैनेजर का, जिस एड मैनेजर का पिक्सल आपको ऐड करना है उसे ऐड कर लेंगे और मैनुअली जो भी आपका कोड है उसे आप इंस्टॉल कर सकते हैं।
देखिए मैंने जो पुराना वाला इंस्टॉल किया था, मैंने इसे करके आपको इसलिए दिखाया है कि आपको, मैं इसलिए करके दिखाया आपको कि आपको समझने में आसानी होगी। हाँ, तो आप ये जो मैं दिखा रहा हूँ आपको ये ऑलरेडी इंस्टॉल है। और देखिए यहाँ राइट साइड में आप मेरा जो लॉगिन आईडी जो गूगल का दिख रहा है, वहाँ लेफ्ट साइड में आप देखेंगे तो ऑलरेडी पिक्सल जो है ग्रीन हो गया है। तो ये देखिए एक्चुअली काम कर रहा है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये समझने में आसानी होगी और मुझे नहीं लगता है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी और वीडियो को देखने की जरूरत पड़ेगी। तो मैं जैसे बोल रहा हूँ उसे फॉलो करें। और अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम होता है, चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड लगती हैं, तो मैंने अपना ऑफिशियल नंबर और ऑफिशियल मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डाल के रखी है। आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। एज सुन एज पॉसिबल मैं आपको रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मुझे उम्मीद है इस वीडियो को बनाने के का जो मेरा इंटेंशन था वो आपको 100% इसका फ़ायदा मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट के वीडियो में।
तो दोस्त, कैसा लगा जो मैंने आपको बताया है कि कैसे आप अपने वर्डप्रेस साइट में पिक्सल इंस्टॉल करेंगे। मुझे उम्मीद है जितनी चीजें मैं आपको बारीकी से बताता हूं उसे करने में आपको प्रॉब्लम नहीं आती होगी और आप उसे एज पर कर लेते होंगे जैसे मैं आपको सजेस्ट करता हूं। तो मुझे उम्मीद है, और सबसे अच्छी बात है, मुझे उम्मीद ये भी है कि आप उसे कर लेंगे। और सबसे अच्छी बात ये है कि मैं आपके फेवर के लिए अपने डिस्क्रिप्शन में हमेशा अपना ऑफिशियल मेल आईडी और मोबाइल नंबर मैंने दिया है। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, आप मेरी टीम से सपोर्ट ले सकते हैं अगर कहीं इन बिटवीन आपको प्रॉब्लम आती है तो। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल होगा अगर आप फेसबुक एड में काम कर रहे हैं या अपने ब्रांडिंग करते हैं या अपनी रीच कैंपेनिंग को फेसबुक एड के लिए यूज करते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और बातें करेंगे। ये मेरा पहला मेरा ऐड था जिसमें मैंने अवेयरनेस कैंपेन के बारे में 2 से 3 वीडियो बताया था। अभी भी आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो आप आई बॉल पे क्लिक करें और जाके वहां देख सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो पे हम लोग बातें करेंगे कि फेसबुक कंसिडरेशन कैंपेनिंग में कितनी कैटेगरी की एड है और उसमें कैसे कैसे काम करेंगे। तो नेक्स्ट का टॉपिक मेरा ये होगा कि कंसिडरेशन पे चलेंगे, 6 से 7 वीडियो उसके होंगे और मैं 1 बाय 1 वीडियो मैं आपको देने वाला हूं। इसी तरह प्रेम बनाए रखें मेरे चैनल पे, आप मुझे सहयोग करते रहें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करें, अच्छा नहीं लगा हो डिसलाइक करें और कमेंट्स देना नहीं भूलें, क्योंकि मैं चाहता हूं आप जो मुझे वैल्यूएबल कमेंट्स देते हैं मैं उस कमेंट के अकॉर्डिंग काम करता हूं। क्या इस वीडियो में मैंने मिस कर दिया और क्या नेक्स्ट के वीडियो में मुझे ऐड करने हैं, ये मुझे समझ में आता है। मैं हमेशा आपके वैल्यूएबल सेशन को फॉलो करता हूं, वैल्यूएबल कमेंट्स को मैं फॉलो करता हूं। अगर आपके पास 10 से 20 मिनट का
10 से 20 सेकंड का समय हो तो आप जाके मेरे जितने वीडियो के कमेंट्स है आप देख ले, मैंने हर एक कमेंट्स के एज सुन एज पॉसिबल मैंने रिप्लाई किया है। मिलेंगे नेक्स्ट के वीडियो में। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल लाइक नहीं किया है लाइक करें, सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें और बेल के बटन पे क्लिक करना नहीं भूलें, क्योंकि मैं चाहता हूं कि जो मैं वैल्यूएबल वीडियो अपलोड करता हूं उसका एज सुन एज पॉसिबल आपको नोटिफिकेशन जाए और उसका ज्यादा से ज्यादा आप फायदा ले पाए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बात करेंगे कंसिडरेशन कैंपेन जो कि फेसबुक में है, उसकी डिटेल जानेंगे कि चीजें कैसे काम करती है, क्योंकि आप जानते हैं मैं हमेशा कैसे पे ज्यादा काम करता हूं, क्योंकि what and why तो इंपॉर्टेंट है ही, कैसे के बिना हम काम नहीं कर पाएंगे, हाउ के बिना हम काम नहीं कर पाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बने रहे मेरे चैनल पे। नमस्कार।